चलिए दोस्तों, लेके आ गया हूं आपके लिए और एक जबरदस्त वीडियो। और आजकल TWS truly wireless earphones सभी मैन्युफैक्चरर जो है लॉन्च कर रहे हैं। It is all in vogue. जी हाँ, आए दिन बहुत सारी खबरें आती हैं एंड कुछ ना कुछ एक नया TWS लॉन्च हो जाता है। तो हमने सोचा कि भाई इतने सारे TWS आ रहे हैं तो आप तक पहुंचा है सबसे अच्छे TWS earphones under 5000 rupees. जी हाँ, एंड uh, हमने जब ये रिसर्च कर रहे थे कि भाई कौन से टॉप फाइव में आते हैं, मेरे पिक्स कौन से हैं, तो हमने कुछ बेसिक क्राइटेरिया रखा दोस्तों। सबसे पहले तो driver size is very important, क्योंकि Driver Size पे बेसिकली जो ऑडियो होता है which is the most important thing वो होता है। उसके बाद में बाकी सब फीचर्स देखें। इन TWS हमारे हिसाब से टच कंट्रोल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, so that should be there. And battery life कम से कम 14-15 घंटे तो कम से कम होनी चाहिए। बैकअप, जी हाँ, it should last you through the day easily, तो उतना बैकअप है। तो ये तीन चार क्राइटेरिया के बेसिस पे हमने आप तक ये लिस्ट पहुंचाई है। और एक बात बताऊं दोस्तों, पांच में से चार जो है हमने खुद ने ट्राई किए हुए हैं, मैंने ऑडियो सुना हुआ है, उसके बाद में मैं आपको बता रहा हूं। जी हाँ, बताऊंगा सबसे पहले पांचवें नंबर का, एंड में बताऊंगा पहले वाला, ताकि आप पूरा वीडियो देख सके। लेकिन दोस्तों उसके पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए, ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। वैसे और एक क्राइटेरिया बताना भूल गया, टाइप सी चार्जिंग होनी चाहिए। अगर वायरलेस चार्जिंग होगी it is an extra, but कम से कम टाइप सी चार्जिंग होनी चाहिए। पांचवें नंबर पे आते हैं दोस्तों Noise Shots XO TWS। Yes, अब दो चीजें स्टैंड आउट है इसमें। एक तो बैटरी लाइफ दोस्तों, यस 36 आवर्स। इस लिस्ट में सबसे ज्यादा जो बैटरी बैकअप है इन्हीं का है। लेकिन पांचवें नंबर पे क्यों है? क्योंकि इसमें सिर्फ 6 mm के ड्राइवर्स हैं। This is the lowest size of drivers in all all of this five, और उसकी वजह से पांचवें नंबर पे है। बाकी बहुत सारे अच्छे फीचर्स हैं, वायरलेस चार्जिंग है, टच कंट्रोल्स है इसके अंदर, टाइप सी चार्जिंग भी है, I P x seven का सर्टिफिकेशन है, तो थोड़ा बारिश में वगैरह इस्तेमाल करोगे तो no problems, and that's why in our list fifth. वैसे दोस्तों इसकी जो प्राइस है वो फोर ट्रिपल नाइन है, पांच हजार के अंदर आते हैं। और दोस्तों जो भी ईयरफोन्स मैं आपको बता रहा हूं सभी के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, अगर आपको जाके देखने हैं जरूर जाके चेकआउट कीजिए। दोस्तों चौथे नंबर पे आते हैं मी वायरलेस ईयरफोन्स। जी हाँ, Mi True Wireless Earphones 2। ये इतने लंबे लंबे नाम होते हैं। अगर आपको बेस चाहिए एक ईयरफोन में तो मैं कहूंगा this one. क्यों? क्योंकि इसके ड्राइवर्स जो है 14.2 mm के ड्राइवर्स है, वेरी गुड, टच कंट्रोल्स है, वेयर डिटेक्शन भी है। बैकअप जो है थोड़ा कम है दोस्तों, 14 आवर्स का बैकअप टाइम मिलता है। बट ओवरऑल अगर आप देखोगे दोस्तों, these Mi wireless earphones 2 जो है सही में चौथे नंबर पे है, स्पेशली because 1000 से कम भी है। These cost 4000 rupees, which I think is a very good price. और दोस्तों पहले अभी ये जो टॉप थ्री है ये शफल हो सकते हैं इनके रैंकिंग। क्यों? अगर किसी को एक्टिव नॉइज कैंसलिंग चाहिए then he should look at that. तो आप आपको कौन सा फीचर इंपॉर्टेंट है उस हिसाब से चूज कीजिए। मैंने ओवरऑल फीचर्स देखे हुए, उसके बाद में मैंने रैंकिंग ये किए हुए हैं। चलिए बढ़ते हैं तीसरे नंबर के ईयर TWS earphones के पास, OPPO Enco W51। जी हाँ, अभी अभी लॉन्च हुए हैं। इनफैक्ट आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो जरूर जाके देखिएगा।
These are the only earphones which has got active noise cancellation, ANC and ENC. Battery backup भी दोस्तों 24 घंटे का है, सो एक्सीलेंट बैटरी बैकअप। दिखने को भी अगर आप देखोगे तो मेरे हिसाब से ये सही में अच्छे हैं। अगर ये किधर मार खाता है, मार खाता है यानी अगर किधर वीक है, that is the driver size. This one has got seven M M drivers, so ठीक ठाक है। इनफैक्ट मैं, मैं जब सुन रहा था ए एन सी के साथ मुझे ये अच्छे लगे, ठीक ठाक है। Overall definitely at number 3, price 4990, I think they are quite good and at number 3। दोस्तों दूसरे नंबर पे आते हैं realme Buds Air। जी हाँ, और ये मुझे अच्छे लगे, 12 mm के ड्राइवर है। इनफैक्ट अगर सबसे बैलेंस्ड साउंड मुझे कहना है तो मैं कहूंगा realme Buds Air के हैं। उतना ही नहीं, इसके अंदर दोस्तों वायरलेस चार्जिंग आता है। Yes, you have got wireless charging, you have got touch controls, wear detection आता है, 17 आवर्स का बैकअप टाइम है, which I think is decent. तो ओवरऑल अगर आप फीचर्स के पास देखोगे, प्लस दोस्तों 3990 या 3999, 4000 के नीचे ये आते हैं, तो प्राइस के पास आप देखोगे, ऑडियो के पास देखोगे, डेफिनेटली एट नंबर 2। वैसे दोस्तों आपको बता दूं टू ट्रिपल नाइन में इसी का छोटा भाई, जी हाँ, नियो, नियो वर्जन जो है जिसमें वायरलेस चार्जिंग नहीं आती है एंड वेयर डिटेक्शन नहीं आता है और 1000 से कम है टू ट्रिपल नाइन में, तो उसके पास अगर आप बजट देख रहे हो तो you can also look at them. दोस्तों जो नंबर 1 पे है नया प्लेयर है, पहली बार उन्होंने ईयरबड्स लॉन्च किया है और 10 मिनट में 10 घंटे का प्लेबैक टाइम देता है। I, I think you must have understood. जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं OnePlus Buds के बारे में। टोटल 30 आवर्स का बैकअप टाइम है एंड 13.4 mm के ड्राइवर्स हैं। अगर आप ओवरऑल बैकअप टाइम मतलब बैटरी एंड ऑडियो के पास देखोगे, these definitely are worth the price. जी हाँ, और बाकी के जो सब फीचर्स है, Bluetooth 5.0, wear detection, touch control, ये सब भी आते हैं इसके अंदर। और हाँ दोस्तों, OnePlus Buds के बारे में बोल दूं, इसमें वायरलेस चार्जिंग नहीं है बट फास्ट चार्जिंग, जैसे मैंने बताया था 10 मिनट में 10 घंटों का बैकअप, दैट रियली हेल्प्स। आपको जाना है, बैटरी कम है, 10 मिनट चार्ज कर दीजिए and you are right out, पूरे दिन आप इस्तेमाल कर पाओगे। So that's a big feature to have. Overall पूरी तरह से अगर आप एज अ पैकेज देखोगे, OnePlus Buds are number 1 in my ranking. तो दोस्तों यही थी मेरी रैंकिंग, बहुत सोच समझ के रिसर्च करके आप तक ये लिस्ट पहुंचाई है। रैंकिंग भी हमने हमारे हिसाब से की है। You might differ, अगर आपकी रैंकिंग में इधर उधर कुछ हो रहा है तो जरूर नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों लाइक करना मत भूलिए, अच्छा नहीं लगा तो नो प्रॉब्लम, कमेंट जरूर कीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep Trakin and stay safe.